दूप में जो कश्ट को देखकर मायम को थोпрा से दैया आया प्रेयरा आई हम लोगों के प्रत्सी की इतना पढ़के लिप के जब ये कंडिसन थे ब्यांगों के साथ तो मेरे सोची कि आप लोग को घाना पिना मिला है कि नहीं मिला है मैं मैं क्या है कि फ़ल आई है जो केला है और चाहती है कि हमारे देखिए मैं यही कहना चाह रहा हूं कि जितने यह पहले विकलांग के नाम से जाने जाते थे लोग देश में जब 2014 में सरकार आई तो आदानडी प्रधान मंतरी जी ने नरेंद मोदी जी ने डिब्भयांग शब्द दिया था और शबस्दों से काम नहीं चलता अधानडी प्रधान मंतरी जी को मैं आप सबके माद्यम से आपके चैनल के माद्यम से कहना चाहरा हूं पधान मंतरी ची चौबीस घंटे से लोग दिल्ली के सेंटर में बैटे हुए हैं आपके नाक के नीचे लेकिन आपको यह भी नहीं समझ में आ रहा है आपको कोई नुमाइंदा नहीं आया इन गरीबों को द देश के लोग सभी यातियों के लोग शमर्थन करेंगे आप कहाने पीने की कोई विवस्ता भी आप करवा रहे हैं और मैं खुद जो मेरी छमता है मैं चोटा सा आदमी हूं शमाश्यवी हूं मैं इनको शब को एक टाइम का खाना और पाने का इंतियाम तो मैं करवाता हूं बराबर करवांगा खाने का मैं इंतियाम करता हूं दूसरे शमाश्यवीश कहता हूं कि जितने आदमी आएं सब को खाना पीना मिलना चाहिए और इनहीं के साथ देखिए यह हमारी देश की रीड हैं हम इनहीं की विकास नहीं कर पा रहे हैं बातें लंबी चोड़ी आप कर पाली हमको को जो कोई दीपा वली हम नहीं मनाएंगे हमारे बिकलांग भाई हमारे भुक्य मर रहे हम दीपा वैसे मनाएंगे हम किस खुषिं में अच्छे लोग एंगे appropriate यह पैंने लोगह यह मां तो अभी अपने समाज के लोगों से और जहां जिन शमाज के लोग समाज स भी अच्छे लोग हैं उसे गुरुपों में कब से 70 मेरे साथ सोसल मीडिया पर है अभी मैंने वीडियो भी बनाया इनका सब का लिया है बयान भी लिया है कि इनके साथ धोका हुआ है मैं तो पूरे उसमें डालूंगा कि कोई दीपावली नहीं आएगा यह जूटे सरकार जो निकमी शरकार हमारी बैठी गूंगी बहरी सरकार क्या इनकों पता नहीं चल लग चौबिस घंड़ास लोग बैठे हैं सेंटर दिल्ली में यह कोई बिहार और वीपी थोड़ी है जंगल राज थोड़ी है आप लोग बैठे हैं यहां पर तुम हैं अब पने देश की देखेंगे पहले जहां हम लोग बैठे हैं हम अपने देश के लोगों को देखेंगे एक तरफ तो ये लोग कहते हैं कि हमने कलॉनिया नियमित कर देंगे, किसान का करजा माफ कर देंगे, लेकिन इन दिव्यांगों का क्या होगा, क्या किसान का करजा माफ करने से इनको नौकरी मिल जाएगी? देखिए जी इनको तो देखिए किसान नौजवान और विकलंग देश की हमारी सबसे बड़ी बात है सबसे पहले इनकी सेवा होनी चाहिए और सबसे दुख की बात बता रहा हूँ यह देखिए दूर दसन चैनल भारत सरकार का है मेरे शामने यहाँ पे शरम आनी चाहिए चैनल वालो एक गोदी मीडिया डूट के मर जाओ तुम तुम देश सेवा कर रहे हो तुम देश के कलंगों देश को डुबाने वाले लोग हो इन लोगों की आवाज ने उठा रहे हैं शरम आनी चाहिए ये दिल्ली के दिल्वाले हैं इनका साफ कहना है कि दिल्ली में ऐसे लोग भी हैं जो इन दिव्यांगों के लिए लगातार आवाज उठाते रहेंगे